इस वीडियो में हम समझेंगे एटम्स। कल्पना कीजिए कि एक ईंटों से बनी दीवार है। ये ईंटें इस दीवार के building blocks हैं। इन ईंटों को एक पर्टिकुलर मैनर में अरेंज किया गया है ताकि इनसे एक डेफिनेट शेप या पैटर्न बन सके। सिमिलरली यूनिवर्स में सभी मैटर एटम से बने होते हैं। यूनिवर्स में हर चीज एनर्जी के अलावा एटम से बनी है। यानी सभी मैटर के बिल्डिंग ब्लॉक एटम ही होते हैं। एटम्स बहुत छोटे होते हैं। एटम्स उस हर चीज से छोटे होते हैं जिसकी हम कल्पना कर सकते हैं। एक बहुत ही पतली पेपर शीट को बनाने के लिए मिलियंस ऑफ एटम्स आपस में जुड़े होते हैं। जैसा कि हमने कहा, सभी मैटर एटम से बने होते हैं, लेकिन डिफरेंट मैटर डिफरेंट एटम से बनते हैं। इन डिफरेंट एटम्स को एलिमेंट्स कहते हैं। अब तक लगभग 118 एलिमेंट्स खोजे जा चुके हैं। हर एक एलिमेंट का एक यूनिक नाम और सिंबल होता है। डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी के अकॉर्डिंग हर एक एलिमेंट के पास फिक्स एटॉमिक मास होता है। इस मास को रिप्रेजेंट करने के लिए हम कार्बन एटम का यूज करते हैं। Atomic mass is a quantity of matter contained in an atom of an element. Atomic mass unit carbon atomic mass के वन ट्वेल्थ के बराबर होती है, जिसमें कार्बन एटॉमिक मास 12 यूनिट के बराबर होता है। आइए इसे एक एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए कि लकड़ी का टुकड़ा है। अब इस लकड़ी के टुकड़े को 12 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे। हम हर एक पार्ट को वुड मास यूनिट कंसीडर कर सकते हैं। इसी प्रकार जब कार्बन एटॉमिक मास को 12 इक्वल पार्ट्स में बांटा जाता है, तब हर पार्ट एटॉमिक मास यूनिट कहलाता है। यह कुछ डिफरेंट एलिमेंट्स के एटॉमिक मास एग्जाम्पल है। Thanks for watching. अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर और लाइक करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।